कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक गुजरात में कुल कोविड 2019 के 340 पॉजिटिव केसेस टेस्ट किए गए हैं और इसी समय के अरसे में सात ऐसे लोगों का दुखद अवसान हुआ है कि जो प्राथमिक कोविड के संक्रमण से जिनका दुखद अवसान हुआ है। तेरह ऐसे लोगों की भी मृत्यु हुई है जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी, जिसे हमें कोमॉर्बिड कंडीशन हम कहते हैं, और इनको कोविड का भी संक्रमण होते हुए एक primary cause of death Covid नहीं था, पर उसका संक्रमण होने से भी इनका दुखद अवसान हुआ है। आज दो सौ बयासी जितने लोग, 282 जितने लोग बिल्कुल इन, इनकी सफलतापूर्वक चिकित्सा और इलाज पूरी हो गई है, पूर्ण हो गई है और घर डिस्चार्ज होके वापस चले गए हैं। इसी तरह से आज जो पेशेंट्स हमारे एक्टिव पेशेंट्स हैं, यानी जो अभी इलाज ले रहे हैं अस्पताल में अलग-अलग विस्तारों में, ये पाँच हज़ार दो सौ अड़तालीस लोग हैं, four five thousand two hundred and forty eight जो स्टेबल हैं और तैंतालीस फोर्टी थ्री ऐसे लोग हैं कि जो क्रिटिकल हैं, वेंटिलेटर पर हैं। और आज तक जितने लोग बिल्कुल ठीक होके वापस घर चले गए हैं उसका अंक है चार हज़ार पैंतीस, फोर थाउजेंड थर्टी फाइव ऐसे लोग, चार हज़ार पैंतीस ऐसे लोग हैं जो कोरोना से उनका संक्रमण भी हुआ था, पॉजिटिव भी टेस्ट हुए थे और लक्षण भी माइल्ड या थोड़े एसिम्टोमेटिक भी होंगे, लेकिन अब ये सब ठीक होके वापस चले गए हैं। और ये रिकवरी रेट जो है 40.62 यानी कि चालीस दशमलव छः दो प्रतिशत है। अभी तक जो टेस्ट किए हैं एक लाख सत्ताईस हज़ार आठ सौ उनसठ और जो पिछले चौबीस घंटे में जो टेस्ट हुए हैं तीन हज़ार एक सौ पचास जितने टेस्ट किए गए हैं। आज एक बहुत ही प्रेरणादायी एक हमारी एक सक्सेस स्टोरी है। एक बड़ौदा की रहीश हैं गंगाबेन मोहनभाई प्रजापति, इनकी उम्र नब्बे वर्ष की है और इनके जीवन में ऐसी घटना बनी कि 27 अप्रैल के दिन ये कोविड के लिए पॉजिटिव टेस्ट हुई थी। इनको बुखार भी था, सर्दी थी, शरीर में दुखाव था और श्वास लेने में भी तकलीफ़ थी और वो नॉर्मली बहुत ही एक्टिव, यानी कि बहुत ही उनका जीवन जो था एक्टिव था रोज़ बरोज़ के काम में, लेकिन हाइपरटेंशन भी था, उनको ब्लड प्रेशर था जिसके लिए वो दवाई ले रहे थे, वो भी अंडर कंट्रोल था। लेकिन 27 अप्रैल को जब ये पॉजिटिव टेस्ट हुई कोरोना के लिए और जब इन्हें एडमिट किया गया हॉस्पिटल में और लिया गया, तब इनके रिश्तेदार, इनके जो पड़ोसी थे, उन सबको काफ़ी चिंता थी और लगा कि शायद ही ये बच के वापस आएँ, ऐसी एक उनके मन में आशंका भी थी। उनकी पूरी ऑक्सीजन सैचुरेशन जो कहते हैं वो भी कम थी और उनके जो वाइटल जो साइंस थे वो सब भी थोड़े मॉडरेट थे, पल्स वगैरह, हार्ट बीट वगैरह, पर इन्हें ऑक्सीजन मास्क पर लगाया गया और इनकी ट्रीटमेंट शुरू कर दी गई वहाँ। और वहाँ के जो स्टाफ, नर्सेस, डॉक्टर्स ने बहुत ही अच्छी तरह से इनकी देखभाल की और ये कहती हैं कि उन्होंने सभी तरह से इलाज, चिकित्सा में बहुत ही अच्छी भूमिका, गंगा बहन खुद ये बात हमारे टीम को जब हमने फ़ोन पर बात की तो बताया कि वहाँ के नर्सेस, डॉक्टर्स सब ने बहुत अच्छी देखभाल की। ये भी कहा कि वहाँ के हॉस्पिटल के वार्ड्स और जो शौचालय वगैरह वगैरह थे सभी बहुत ही साफ़ और अच्छे से मेंटेन किए हुए थे। खाने में भी उनको अलग अलग प्रकार का जो है मेनू के हिसाब से खाना दिया जाता है, जिसमें फल, फलादी, दूध और जूस, रस वगैरह भी दिया जाता था। इसी अरसे में एक और उनके ऊपर एक और भी एक एक दुखद घटना बीती। इनकी खुद की जो बेटी थी, पैंसठ वर्ष की, उनकी जो पॉजिटिव टेस्ट हुई थी कोविड में, उस बेटी का भी दुखद निधन हुआ। लेकिन फिर भी इससे वो हार नहीं मानी। गंगा बहन जो नब्बे साल की हैं, उन्होंने अपनी जो बिल्कुल स्पिरिट्स चालू ही रखे और कोविड की लड़ाई में वो बिल्कुल उन, उन्होंने बिल्कुल अपनी जो है फाइट चालू रखी, लड़ाई चालू रखी और बारहवीं मई के दिन सफलतापूर्वक इनके जो टेस्ट्स किए गए बिल्कुल उनके सिम्टम्स, लक्षण भी नॉर्मल हो गए थे और दो लगातार टेस्ट में नेगेटिव आए और बिल्कुल ये डिस्चार्ज होने के लायक भी थे और डिस्चार्ज हॉस्पिटल की पूरी टीम ने बहुत ज़ोर से तालियां बजा के उनको बहुत प्रेम और आदर से डिस्चार्ज किया गया। और इससे खास कर खास खास करके हम सबको एक मैसेज मिलता है कि जब हम एक संकल्प कर लेते हैं, ठान लेते हैं कि किसी भी अच्छे काम में हम बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे और बिल्कुल आगे बढ़ेंगे, तो सफलता ज़रूर हमें मिलती है। और ये जो डॉक्यूमेंटेशन किया है हमारे doctors Hinal Bhareshiya, doctor Nikhil Chavda, doctor Narendra Kumar और डॉक्टर तन्वी जोशी ने ये पूरा डॉक्यूमेंटेशन किया है। और वहाँ के जितने भी नर्सेस, डॉक्टर्स, पैरामेडिकल जितने टीम मेंबर्स हैं, जिन सब ने डॉ श्रीमती गंगाबेन मोहन भाई प्रजापति जो नब्बे साल की थी, उनकी चिकित्सा में, इलाज में सब जिस जिसने भी भाग लिया उन सबको भी सलाम करते हैं। और ऐसे अनेक हमारे मेडिकल टीम्स जो अलग अलग विस्तारों में काम कर रहे हैं दिन रात, अभी लगभग दो महीने कोविड के संक्रमण के शुरू होने से गुजरात में दो महीने तक का समय अब होने को आ रहा है और सब जो बहुत मेहनत के साथ काम कर रहे हैं इन सबको हम बहुत अभिनंदन भी देते हैं और आगे भी इसी तरह से इसी भावना से सब सेवा करें और इन सब के गंगा बहन जैसे बुज़ुर्ग अच्छे महिलाओं का आशीर्वाद भी प्राप्त करें, ऐसी एक पॉजिटिव बात के साथ।